ओम शान्ती 30 सितंबर 2023 की मुरली अभी हम सबी पढ़ेंगे मुरली का टाइटल है मेठे बच्चे तुम्हारा मगज यानि कि दिमाग खुशी से सदा भर पूर होना चाहिए क्योंकि तुम अभी बाप के समान मास्टर नौलिजफुल बने हो मुरली का प्रश्न है तुम बच्चे 21 जन्मों के लिए किस आधार पर माला माल बनते हो उत्तर है संगम पर तुम डिरेक्ट बाप को अपना सब कुछ देते हो सब बाप के हवाले कर देते हो इसके रिटरन में तुम 21 जन्मों के लिए माला माल बन जाते हो बाबा कहते इस समय तुम्हारे पास जो कूड़ा किच्ड़ा है वह मुझे दे दो मरने के पहले अपना सब कुछ ट्रांसफर कर दो तो भविश्य में उसका रिटन मिल जाएगा मुरली में गीत है ओम नमोश्यवाय अभी हम धारना के लिए मुख्यसार पढ़ेंगे पहला पोइंट है चिंताओं से फ्री होने के लिए बाब समान नौलेज़फुल बनना है बुद्धि में सदा ग्यान का सिमरन करते रहना है दूसरा पोइंट रुहानी सर्विस कर अपनी प्रालब्द बनानी है पुराना सब कुछ ट्रांसफर कर देना है मुर्ली का बर्दान है सर्व प्रती शुव कल्यान की भावना रख परिवर्तन करने वाले बेहज सेवाधारी भवा मजोरिटी वच्चे बाब दादा के आगे अपनी यह आश रखते हैं कि हमारा फलाना संबंदी बदल जाए घर वाले साथ ही बन जाए लेकिन सिर्फ उन आत्माओं को अपना समझ है आश रखते हो तो हद की दीवार के कारण आपकी शुव कल्यान की भावना उन आत्माओं तक पहुँचते नहीं बेहद के सेवाधारी सरप्रती आत्मिक भाववा बेहद की आत्मिक दृष्टी भाई-भाई के संबंद की वृत्ती से शुव भावना रखते हैं तो उसका फल अवश्य प्राप्त होता है यही मनसा सेवा की अथार्थ विधी है मुल्लिमी स्लोगन है ग्यान रूपी बाणों को बुद्धी रूपी तरकश में भरकर माया को ललकारने वाले ही महावीर योद्धे हैं ओम शांती